Hello friends, welcome to my YouTube channel. हम लोग IndAS 40 डिस्कस कर रहे थे। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि initial recognition, first time recognition investment property का किस प्रकार करते हैं। जब हम परचेज करते हैं या कंस्ट्रक्शन करते हैं तो उस समय प्रॉपर्टी को किस वैल्यू पर रिकॉर्ड करेंगे, ये लास्ट वीडियो में हमने सीखा था। जिन लोगों ने नहीं देखा हो वो जाकर हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, ये वीडियो अपलोड कर दी गई है। Today we will discuss about subsequent recognition. After initial recognition अगर हमने उसमें कुछ रिपेयर मेंटेनेंस किया है या कुछ रिप्लेसमेंट या एडिशन या डिलीशन किया है तो उसका रिकॉग्निशन, उसकी वैल्यूएशन कैसे करेंगे, उसको किस वैल्यू पर रिकॉर्ड करेंगे इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को, इन बातों की चर्चा आज हम करने जा रहे हैं। तो मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी था, पहले वो बिजनेस में यूज हो रहा था, उस पर हमने कोई रिपेयर और मेंटेनेंस कर दिया। अगर ये repair maintenance day to day servicing का पार्ट है, नॉर्म रूटीन कॉस्ट है हमारा, तो इसे कैपिटलाइज नहीं करेंगे, इस खर्चे को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चार्ज कर देंगे। बट अगर ये एक्सपेंडिचर ऐसा है, ऐसा एक्सपेंडिचर है जो कि प्रॉपर्टी को, एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी को रिप्लेसमेंट के लिए, एडिशन के लिए, रिप्लेसमेंट के लिए या एडिशन के लिए करते हैं, तो ऐसे खर्चे को हम कैपिटलाइज करेंगे। जैसे कि मान लीजिए कि कोई एक्सपेंडिचर किया जिससे कि हमने कोई नया लिफ्ट खरीद लिया या इंटीरियर किसी बिल्डिंग का था, रूम का था, ऑफिस का था, उसको हमने इंटीरियर चेंज कर दिया, या पुरानी वाल जो टूट गई थी, जर्जर हो गई थी, पुरानी हो गई थी, उसको तोड़ के फिर से एक नया वॉल बनाया, या जो टाइल्स था वो टूट गया था, फ्लोरिंग हमने चेंज करा दी, वो बिल्कुल नया फ्लोर बना लिया, टूट गया था। ये ये सारे एक्सपेंडिचर कैपिटल एक्सपेंडिचर के नेचर का, क्योंकि इसका benefit more than one accounting years में प्राप्त होता है, तो ऐसे एक्सपेंडिचर को हम कैपिटलाइज करेंगे। और रूटीन का एक्सपेंडिचर जैसे लिफ्ट के मेंटेनेंस के लिए एमसी करवाया हमने, प्रॉपर्टी टैक्स भरा, या वॉल को रिपेयर करा दिया, छोटा मोटा जो टूट गया था हमारा वॉल उसको रिपेयर करा दिया, फ्लोर में छो, छोटी मोटे रिपेयर मेंटेनेंस किया, या या वॉल की पेंटिंग या इंटीरियर का पेंटिंग या बिल्डिंग का हमने पेंटिंग कराया, तो ऐसे केसेस में ये छोटे मोटे खर्चे जो हैं इसे रिपेयर एंड मेंटेनेंस मानेंगे और इसे कैपिटलाइज नहीं करेंगे। ऐसे खर्चे को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो पहला केस है रिपेयर एंड मेंटेनेंस का, दूसरा है रिप्लेसमेंट करते हैं या एडिशन करते हैं। एडिशन का मतलब कुछ पहले से एक फ्लोर बना हुआ था बिल्डिंग का, अब हमने उस पर एक दूसरा नया फ्लोर बना दिया, तो this is addition. If any expenses is incurred in the form of repair and maintenance, that is day-to-day servicing on investment property, then such an expenses will be write off in profit and loss account in the same year in which it is incurred. अगर कोई रिपेयर एंड मेंटेनेंस का खर्चा है इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी पे, तो उसे हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में राइट ऑफ करेंगे उसी साल में जिस साल में हमने खर्चा किया है। Such an expenses can not be capitalize, ऐसे एक्सपेंसेस को कैपिटलाइज नहीं करना है to the cost of property because it does not contribute to the appreciation of value. ऐसे खर्चे को हम क्यों नहीं कैपिटलाइज करते हैं? क्योंकि इससे प्रॉपर्टी के वैल्यू में कोई अप्रिसिएशन नहीं होता है, but these are incurred to maintain normal performance of the asset. Asset को परफॉर्म करने के लिए, ठीक तरीके से परफॉर्म करने के लिए, उसके परफॉर्मेंस को मेंटेन रखने के लिए किया जाता है। तो इसीलिए ऐसे खर्चों को हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में राइट अप कर देते हैं। This is called repair and maintenance expenses. दूसरे टाइप का जो खर्चा है रिप्लेसमेंट या एडिशन या कैपिटलाइज कैपिटल एक्सपेंडिचर जो करते हैं, if any expenditure is incurred for replacement या एडिशन ऑफ एसेट, कोई एसेट को रिप्लेस करते हैं, रिप्लेस करते हैं या फिर कोई नया एसेट ले आते हैं। एसेट को रिप्लेस करने का क्या मतलब है? कोई फ्लोरिंग था, फ्लोरिंग फ्लोरिंग था, मार्बल फ्लो, फ्लो, फ्लोरिंग पहले से था, उस पर हमने उसको हटा के बढ़िया सा सुंदर टाइल्स लगा दिया, फ्लोरिंग हमने चेंज किया, या सिंपल फ्लोरिंग था तो हमने उस पर मार्बल फ्लोरिंग फ्लोरिंग लगा दिया, तो इससे एसेट की लाइफ बढ़ गई, उसकी वैल्यू बढ़ गई। तो ऐसे एक्सपेंडिचर को हम कैपिटलाइज करेंगे। दूसरा एग्जांपल मान लीजिए पहले से कोई लिफ्ट नहीं लगा था, हमें सीढ़ियों से आना जाना होता था, हमने अब लिफ्ट लगा दिया, तो this is called addition. तो ऐसे खर्चे को हम कैपिटलाइज करेंगे, ना कि इसे हम रिपेयर एंड मेंटेनेंस मानेंगे। ठीक है। तो if any expenditure is incurred on replacement या addition of asset, then such expenditure will be capitalized in the cost of investment property because it is considered as capital expenditure, क्योंकि इसका benefit more than one accounting year में हमें मिलता है। Such expenditure is made to increase the value of property. Such expenditure is made to increase the value of property, that is expenditure on new lift, interior, etc. ऐसे एक्सपेंडिचर से प्रॉपर्टी का वैल्यू इंक्रीज हो जाता है, इसीलिए ऐसे ऐसे एक्सपेंडिचर को हम कैपिटलाइज करेंगे, उस न कि हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चार्ज कर देंगे। ठीक है, उम्मीद है ये आपको क्लियर हो गया हो। अब अगर हमने कोई रिप्लेसमेंट किया है तो एडिशन किया है आफ्टर इनिशियल रिकॉग्निशन, तो उसका कैरिंग अमाउंट कैसे निकालेंगे, तो रिवाइज कैरिंग अमाउंट होगा वो कैसे निकालेंगे, इसकी चर्चा हम यहाँ करने जा रहे हैं। तो एग्जिस्टिंग कैरिंग अमाउंट जो आ रहा होगा एज पर इनिशियल रिकॉग्निशन, उसकी वैल्यू यहाँ नोट करेंगे। फिर उसमें जो हमने एक्सपेंडिचर किया है, नया एसेट जो खरीद के लाया है, मान लीजिए कोई नया लिफ्ट लेके आया है, तो उसकी वैल्यू को ऐड करेंगे। Then उसमें से जो पुराना एसेट जो हमने बेच दिया, पुराने मान लो कोई ए, ए, लिफ्ट लगा हुआ था उसको हमने बेच दिया, तो उसकी स्क्रैप वैल्यू से जो मनी प्राप्त हुआ उसकी वैल्यू को हम लेस करेंगे। इस प्रकार we will arrive on revise carrying amount. तो how would calculate revise carrying amount? First of all we will take existing carrying amount of the investment property, then we will add expenditure on new asset, then less करेंगे स्क्रैप से जो रियलाइज होता है अमाउंट उसकी वैल्यू को हम लेस करेंगे, then we will get the revise carrying amount. Clear है? Further depreciation will be computed on revise carrying amount. जो डिप्रिसिएशन अब हम कंप्यूट करेंगे, जो डिप्रिसिएशन लगाएँगे वो रिवाइज कैरिंग अमाउंट पे लगाएँगे, ना कि ओरिजिनल कैरिंग अमाउंट जो था, एग्जिस्टिंग कैरिंग अमाउंट था उस पर लगाएँगे, और वो भी remaining useful life of asset, जो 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 रिमेनिंग यूजफुल लाइफ है ऑफ एसेट है, जैसे कोई नया एसेट अगर खरीद के लाए, एडिशन कराए, उसकी उसकी लाइफ ज़्यादा होगी, तो तो जो नई लाइफ है उस लाइफ के अकॉर्डिंग हम एसेट को रिवाइज कैरिंग अमाउंट पे डिप्रिशिएट करेंगे। इसे हम आगे चलकर पुनः डिस्कस करेंगे क्वेश्चन के माध्यम से। अभी आप इतना समझ लीजिए, further depreciation will be computed on the basis of revise carrying amount on the basis of remaining useful life of asset. तो डिप्रिसिएशन कंप्यूट करेंगे रिवाइज कैरिंग अमाउंट पे, और जो अब उसकी नई वैल्यू निकल के आएगी आफ्टर एडिशन और डिलीशन, कोई नई नई लाइफ जो निकल के आएगी, जैसे मान लीजिए नया लिफ्ट लगाया तो उसकी वैल्यू उसकी लाइफ ज़्यादा होगी, तो जो नई लाइफ होगी, नई यूजफुल लाइफ होगी, उस यूजफुल लाइफ के बेसिस पर हम उस प्रॉपर्टी को, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को डिप्रिशिएट करेंगे।
कभी कभी क्या होता है, जिस जब हम कंपोनेंट वाइज डिप्रिसिएशन लगाते हैं, जैसे मान लीजिए कोई कार है, मान लीजिए कोई कार है, कंपोनेंट वाइज जब हम डिप्रिसिएशन लगाते हैं, जब हम कंपोनेंट वाइज तो टायर की वैल्यू, टायर की वैल्यू, टायर का लाइफ अलग होगा, यूजफुल लाइफ अलग होगा, सीट का यूजफुल लाइफ अलग होगा, विंडो का यूजफुल लाइफ अलग होगा, अदर इंटीरियर का यूजफुल लाइफ अलग होगा। तो in case of component wise depreciation, अगर हम कंपोनेंट वाइज डिप्रिसिएशन लगाते हैं तो सभी की यूजफुल लाइफ अलग अलग होती है और इसका डिप्रिसिएशन कंपोनेंट वाइज कैलकुलेट करते हैं। In case of component is replace of an investment property then following step should be apply. अगर हम ऐसे मान लो कि टायर को रिप्लेस कर देते हैं तो उसकी अकाउंटिंग कैसे करेंगे? अगर कंपोनेंट वाइज हम डिप्रिसिएशन लगाते हैं तो सबसे पहले हम जो कंपोनेंट हमने रिप्लेस किया उसको हम डी रिकॉग्नाइज करेंगे। जो कंपोनेंट हमने रिप्लेस कर दिया, मान लो कार, कोई कार था, उसका हमने टायर रिप्लेस कर दिया, उस टायर को रिप्लेस करके दूसरा टायर लगा दिया, तो उस जो टायर हमने रिप्लेस किया उसको बुक से हटाएँगे और जो नए टायर को हमने खरीदा है उसको बुक्स में ऐड करेंगे। तो कैसे ऐड करेंगे, डिलीट करेंगे, उसी बात की हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम डी रिकॉग्नाइज करेंगे ओल्ड कंपोनेंट को। Existing carry amount will be replaced, component should be de recognise as follows. कैसे डी रिकॉग्नाइज करेंगे? जो ओल्ड एसेट की वैल्यू है उसको क्रेडिट करेंगे, बैलेंस शीट वैल्यू जो आ रहा होगा, कैरिंग अमाउंट जो आ रहा होगा उसके पर हम क्रेडिट कर देंगे। जो बेच के हमें पैसा मिला है उस पैसे बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे, स्क्रैप वैल्यू जो है उसको डेबिट करेंगे। जो भी प्रॉफिट या लॉस, अगर लॉस है तो डेबिट करेंगे पीएलएल को, अगर प्रॉफिट है तो क्रेडिट करेंगे। तो एग्जिस्टिंग कंपोनेंट जो है उसको डी रिकॉग्नाइज करेंगे, being old asset de recognise. अब न्यू कंपोनेंट हम जो खरीद के नया टायर लाया है उसको हम रिकॉग्नाइज करेंगे, तो new asset account debit to bank account जो भी हमने पैसा पे किया हो, बीइंग न्यू एसेट रिकॉग्नाइज। तो देखा आपने हमने कैसे अगर कोई कंपोनेंट को चेंज करते हैं, रिप्लेस करते हैं, तो नए उसकी अकाउंटिंग कैसे करते हैं। सबसे पहले हमें ओल्ड कंपोनेंट का वैल्यू जो आ रहा होगा उसको डी रिकॉग्नाइज करना होगा, फिर न्यू कंपोनेंट का वैल्यू जो आ रहा होगा उसे रिकॉग्नाइज करें। सिंपल है। पहले स्टेप में हमने डी रिकॉग्नाइज किया गया ओल्ड कंपोनेंट को, और स्टेप टू में रिकॉग्नाइज किया गया जो भी एक्सपेंडिचर हो न्यू एसेट किया उसे हमने रिकॉग्नाइज कर लिया। इसे हम आइए क्वेश्चन की मदद से समझते हैं।
X limited acquired a land for rupees 15 crore and constructed building at a cost of 40 crore. X limited ने 15 करोड़ में कोई लैंड खरीदा, लैंड खरीदा 15 करोड़ में, तो इसका क्या मतलब है, लैंड की वैल्यू को हम बुक्स में नहीं दिखाते हैं, तो ये 15 करोड़ हमारे लिए, अ, इरेलीवेंट है। अ, और and constructed building at a cost of 40 crore, 40 crore में हमने बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट किया है। बिल्डिंग को बनाने में, उस लैंड पे बिल्डिंग को बनाने में 40 करोड़ रुपए खर्च किया। तो this is relevant for me. To be use for letting out for commercial and residential purpose, जिसे कि हम, अ, कमर्शियल और रेसिडेंशियल पर्पस के लिए यूज करेंगे। तो इसका क्या मतलब है कि this is investment property as per IndAS 40 under varied lease term. ठीक है, तो हमारा क्वेश्चन कहता है 15 करोड़ की कोई लैंड लाया, उसको 40 करोड़ रुपया खर्च करके, अ, हमने बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कराया और उसको let out कर दिया। Let out करना हमारा, अ, करने से this is called investment property as per IndAS 40। Interior wall in the common space were decorated at a cost of 120 lakh. Interior जो था इस 40 लाख में, इस 40 लाख में इंटीरियर की जो वैल्यू थी, इस 40 लाख का ब्रेकअप है, दो ब्रेकअप है, उसमें इंटीरियर का वैल्यू है 1.2 करोड़, 1.2 करोड़ इंटीरियर है। ठीक है, interior of the interior wall in the common space were decorated at a cost of 1.2 crore. The remaining useful life of the building is estimated 50 years. Remaining useful life जो बिल्डिंग का है वह 50 इयर्स है। एंड इंटीरियर का जो, अ, डेकोरेशन का है उसका, इसकी जो लाइफ है ये 15 साल है। और बिल्डिंग की जो लाइफ है, रिमेनिंग बिल्डिंग की लाइफ है, रिमेनिंग बिल्डिंग की जो लाइफ है वो 50 इयर्स है बिल्डिंग, और ये 50 इयर्स है। तो वन पॉइंट चालीस करोड़ के खर्चे में 40 करोड़ का खर्चा किया, उसमें दो कंपोनेंट है। पहला कंपोनेंट जो है वह इंटीरियर है, दूसरा कंपोनेंट, अ, बिल्डिंग है। इंटीरियर की लाइफ 15 साल है, कम-, बिल्डिंग की लाइफ 50 साल है। 40 करोड़ के दो टुकड़े कर दिए हमने, 40 करोड़ के दो टुकड़े, एक टुकड़ा 1.2 करोड़ का है तो दूसरा कितने का हो गया, Thirty eight point eight crore ठीक है? तो 40 करोड़ के दो भाग हो गए और उसकी दो अलग अलग लाइफ हो गई। तो अब आगे कहता है after ten years entity change the interior decoration at a cost of 1.5 crore. इस, ये हमें इंटीरियर पसंद नहीं आया, इस इंटीरियर को हमने हटा दिया, इस इंटीरियर को बदल के हमने दूसरा इंटीरियर लगा लिया। दस साल बाद टेन इयर्स लेटर हमने जिसकी कॉस्टिंग थी 1.5 करोड़ एंड एस्टिमेट किया कि इसकी जो लाइफ होगी पंद्रह साल होगी। क्लियर है? Find out the depreciation change during one to eleven years and show accounting entry for replacement and of interior wall. एक से ग्यारह साल के बीच में जो डिप्रिसिएशन होगा उसकी वैल्यू आपको ज्ञात करनी है और कैरिंग अमाउंट ज्ञात करना है। क्वेश्चन आपको उम्मीद है समझ में आया है। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, फिर से एक बार क्लियर करता हूँ। कोई लैंड था, उस पर हमने बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करी, कंस्ट्रक्शन कॉस्ट जो कि हमें फोर्टी करोड़ रुपया आया। फोर्टी करोड़ के दो टुकड़े हैं, एक तो हमने बिल्डिंग पे खर्च किया, दूसरा इंटीरियर पे। बिल्डिंग पे जो खर्च किया हुआ थर्टी एट पॉइंट एट करोड़ है और इंटीरियर पे जो खर्च किया हमने वन पॉइंट टू करोड़ है। जिस इंटीरियर की लाइफ फिफ्टीन ईयर्स है और बिल्डिंग की लाइफ फिफ्टी ईयर्स है। दस साल बाद हमने इंटीरियर को चेंज कर दिया, पुराने इंटीरियर को हटा के, पुराने डेकोरेशन को हटा के हमने नया डेकोरेट कराया 1.5 करोड़ में। तो आपको कैरिंग अमाउंट और डिप्रिसिएशन की वैल्यू निकालनी है। तो बहुत ही आसान है। ओल्ड वैल्यू को हम, ओल्ड एसेट को हम डी रिकॉग्नाइज करेंगे और न्यू एसेट को रिकॉग्नाइज करेंगे। तो स्टेट कैसे करेंगे, इसके लिए हम स्टेटमेंट बनाएंगे। Statement showing carrying amount of asset at the end of ten year. दसवें साल के अंत में जो कैरिंग अमाउंट होगा वो कितना होगा उसकी वैल्यू हम निकालेंगे। सबसे पहले हम ओपनिंग कॉस्ट लेंगे। ओपनिंग कॉस्ट कितना था? फोर्टी करोड़। फोर्टी करोड़ के दो टुकड़े हमने बताए, एक वन पॉइंट टू करोड़ इंटीरियर्स पे, दूसरा टुकड़ा था बिल्डिंग पे थर्टी एट पॉइंट एट करोड़। इस पर डिप्रिसिएशन चार्ज करेंगे। बिल्डिंग पे की लाइफ फिफ्टी ईयर्स है, इंटीरियर की लाइफ फिफ्टीन ईयर्स है। एक की पचास है, दूसरे की पंद्रह है। तो पंद्रह पचास साल के अकॉर्डिंग बिल्डिंग की लाइफ में दस साल का डिप्रिसिएशन कितना निकल के आएगा? Thirty eight point eight divided by fifty करेंगे, उसको टेन से मल्टीप्लाई करने के बाद हमें जो वैल्यू निकल के आएगी वो डिप्रिसिएशन की वैल्यू हो जाएगी सेवन पॉइंट सेवन सिक्स करोड़। उसी प्रकार इंटीरियर का वैल्यू था वन पॉइंट टू करोड़, उसकी लाइफ fifteen crore. One point two crore divided by fifteen crore multiply by ten years. दस साल का निकालना है, इसीलिए दस साल दस साल से मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, जो वैल्यू निकल के आएगी वो point eight crore. Point eight crore ये हमारा डिप्रिसिएशन आ गया। तो टोटल डिप्रिसिएशन दोनों को मिला के, इन दोनों को मिला के टोटल डिप्रिसिएशन जो हो गया, इन दोनों को मिला के 8.56 करोड़ हो गया। और कैरिंग अमाउंट अगर डिप्रिसिएशन लेस करने के बाद जो कैरिंग अमाउंट होगा 38.8 में अगर हम 7.6 को लेस कर देंगे तो हमारा जो वैल्यू निकल के आएगा वो कैरिंग अमाउंट 31.04। इंटीरियर का जो निकल के आएगा 1.2 करोड़ में से डिप्रिसिएशन अगर हम लेस करते हैं तो 0.4 करोड़ आएगा। और total value as a whole 40 crore में से डिप्रिसिएशन घटा देंगे तो हमें कैरिंग अमाउंट मिलेगा। This is also called component wise depreciation. हमने अलग अलग कंपोनेंट की अलग अलग डिप्रिसिएशन उसके वैल्यू के हिसाब से निकाली। जैसे ओवरऑल ये बिल्डिंग था, बिल्डिंग के दो पार्ट हो गए। ओवरऑल क्या था, ये बिल्डिंग था, बिल्डिंग के दो पार्ट हो गए, एक एक बिल्डिंग, एक पार्ट इंटीरियर बन गया, एक पार्ट बिल्डिंग बन गया। बिल्डिंग की लाइफ अलग है, पचास साल है, और इंटीरियर की लाइफ फिफ्टीन ईयर्स है। हमने इंटीरियर को रिप्लेस किया तो केवल इंटीरियर को रिप्लेस किया और दूसरा इंटीरियर पे खर्च कर दिया। तो इंटीरियर जो एग्जिस्टिंग कॉस्ट जो आ रहा है point point four crore, point four crore जो इंटीरियर पे एग्जिस्टिंग कैरिंग अमाउंट आ रहा है, इसको हम बुक्स से हटाएँगे, सॉरी इसको हम बुक्स से हटाएँगे पॉइंट फोर करोड़ को, और नए नए खर्चे जो हमने किए इंटीरियर पे 1.5 करोड़ का, उसको बुक्स में रिकॉग्नाइज करेंगे। तो न्यू इंटीरियर्स को रिकॉग्नाइज करने की एंट्री होगी new asset account debit, new interior account debit 1.5 crore से करेंगे और क्रेडिट करेंगे बैंक को 1.5 करोड़ से, बीइंग न्यू एक्सपेंडिचर कैपिटलाइज। इसे कैपिटलाइज क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इससे बिल्डिंग की लाइफ इन्हेंस हो जाएगी, बिल्डिंग की वैल्यू इन्हेंस हो जाएगी। न्यू इंटीरियर पे हमने खर्च किया, उसको हमने ये रिपेयर एंड मेंटेनेंस का खर्चा नहीं मानेंगे, इसे हम कैपिटलाइज करेंगे। This is called addition. हाँ, और पुराने जो एसेट थे उसको हम डी रिकॉग्नाइज करेंगे। डी रिकॉग्नाइज करने के लिए ओल्ड एसेट को की जो कैरिंग अमाउंट आ रही है बुक में पॉइंट फोर करोड़ की, उसे हम क्रेडिट करेंगे और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट करेंगे और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट करेंगे being old asset de recognise, क्योंकि इस केस में हमें कुछ भी पैसा नहीं मिला, हमने सारा स्क्रैप कर दिया, स्क्रैप से भी कुछ पैसा नहीं मिला और इसीलिए ये सारा का सारा हमारा लॉस हो गया। अगर कोई पैसा मिलता तो हम बैंक को डेबिट करते, पर इस केस में हमें कुछ भी नहीं मिला। तो profit and loss account debit to old interiors being old asset de recognise और new interiors account debit to bank being new expenditure capitalise. Clear है? बहुत सिंपल है। कैसे करना है? पुराने की को डी रिकॉग्नाइज करेंगे, नए को रिकॉग्नाइज करेंगे, मतलब नया एसेट खरीदेंगे, ऐसे मानेंगे कि नया एसेट हमने खरीदा, पुराना एसेट हमने बेच दिया। ठीक है। अब ग्यारहवें साल से, ये तो दस साल की कहानी अभी तक हमने ऊपर डिस्कस करी, ग्यारहवें साल से कैसे करेंगे? Eleventh year, eleventh year opening balance जो है कि, कितना आएगा? ओपनिंग बैलेंस बिल्डिंग का यहाँ जो आ रहा था वही ओपनिंग बैलेंस कैरी होगा। ये जो ये जो opening balance thirty one point zero four crore जो आ रहा था वही एलेवेंथ ईयर का ओपनिंग बैलेंस हो जाएगा। अब एलेवेंथ टेंथ ईयर के एंड में हमने वन पॉइंट फाइव करोड़ रुपया इंटीरियर पे खर्च किया था, इंटीरियर पे खर्च किया था, वो हमारा ओपनिंग बैलेंस हो जाएगा। तो दो टुकड़े अब हो गए। बिल्डिंग का बिल्डिंग का जो कैरिंग अमाउंट था वो हमारा ओपनिंग अमाउंट हो गया और न्यू इंटीरियर पे जो खर्च किया वो हमारा नया वैल्यू होगा। पुराने वैल्यू को हमने डिस्कार्ड कर दिया, राइट ऑफ कर दिया। तो टोटल नई वैल्यू निकल के आ गई थर्टी टू पॉइंट फाइव करोड़। अब इस पे जो रिमेनिंग लाइफ है बिल्डिंग की पचास में से दस लेस हो गई तो फोर्टी ईयर्स बच गया। और नया इंटीरियर की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है वो पंद्रह साल है, तो न्यू न्यू इंटीरियर की life remaining useful life fifteen years है। उस पर डिप्रिसिएशन रिमेनिंग यूजफुल लाइफ के अकॉर्डिंग हम आ, कर रहे हैं, तो thirty one point zero four divided by forty निकल के जो वैल्यू आएगी वो point seven seven six crore और one point five divided by fifteen value जो निकल के आएगी वो point one crore. This is the value of depreciation we have to charge for the year in the profit and loss account. ठीक है, ये इसकी टोटल वैल्यू डिप्रिसिएशन कितनी आ गई, कैरिंग अमाउंट जो है वो इतना आ गया, बिल्डिंग कैरिंग अमाउंट बिल्डिंग का इतना आ गया और न्यू इंटीरियर का इतना आ गया 1.4 करोड़, बिल्डिंग का 30.26 करोड़ और न्यू इंटीरियर का 1.4 करोड़। इस प्रकार से हम एसेट को बुक्स से हटा दिया, पुराने एसेट को, नए एसेट को हमने बुक्स में रिकॉर्ड कर लिया। ठीक है, अब दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन, बहुत ही आसान है बेटे, IndAS जो है बहुत ही आसान है, कुछ भी नहीं है। समझिए कि आपकी लाइफ में जो डे टू डे घटना घटती है उसके बेसिस पे आपको अकाउंटिंग करनी है। अगर आप अपनी जेब से कोई खर्च करते तो कैसे अकाउंटिंग करते, क्या हिसाब रखते, वैसे ही आपको IndAS में करना है। IndAS is nothing but it's a based on daily practical life. Okay, अब दूसरा क्वेश्चन आइए डिस्कस करते हैं। X Limited owns a building which is used to earn rental. Which is used to earn rental कहते ही हमारे दिमाग में क्लिक करना चाहिए, this is, is, this is investment property. ठीक है, एज पर IndAS 40। ठीक है, IndAS 40। The building has a carrying amount, the building has a carrying amount of 50 lakh. Building का कैरिंग अमाउंट जो है फिफ्टी, 50 लाख है। X Limited recently replaced interior wall of the building and the cost of new interior wall is 5 lakh. Building का है, एक्स लिमिटेड ने इंटीरियर वॉल को रिप्लेस कर दिया जिसकी कॉस्टिंग 5 लाख है। रिप्लेस करने का क्या मतलब है, ये हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर है। रिप्लेस करते ही हमारे दिमाग में आना चाहिए कि this is interior expenditure, this is capital expenditure, not revenue expenditure, not day to day maintenance charges, which is costing rupees 5 lakh. The original walls have a carrying amount of 1 lakh. Original wall की जो कैरिंग अमाउंट था वो 1 लाख था। How X Limited should account for above cost. Very simple है, क्वेश्चन कह रहा है बिल्डिंग का जो कैरिंग अमाउंट है वो 50 लाख है। बिल्डिंग का जो कैरिंग अमाउंट है वो 50 लाख है, उसको उसमें दो, दो टुकड़े हैं। इंटीरियर, अ, के वैल-, अ, वैल्यू कितना है वो 1 लाख रुपया है। 50 लाख के दो टुकड़े, 50 लाख के दो टुकड़े हो गए ना। ये बिल्डिंग है, बिल्डिंग है, इसके दो टुकड़े हो गए। 50 लाख की वैल्यू के 49 लाख रुपए बिल्डिंग के हो गए और 1 लाख इंटीरियर के हो गए। इंटीरियर को चेंज करके, इस 1 लाख को चेंज करके हमने इस पुराने इंटीरियर को हटा दिया और इसे रिप्लेस कर दिया 5 लाख रुपए के नए इंटीरियर से। ठीक है, तो अब हमें कहना है, अ, पूछ रहा है क्वेश्चन कि बुक्स में कैसे दिखाएँगे, तो बहुत सिंपल है। तो 50 लाख में से एक लाख रुपए को डी रिकॉग्नाइज कर देंगे, एक लाख रुपए को डी रिकॉग्नाइज कर देंगे और जो हमने पाँच लाख रुपए खर्च किया है उसे ऐड कर देंगे। फिफ्टी तो जो वैल्यू निकल के आएगी वही कैरिंग, न्यू कैरिंग अमाउंट होगा। कैसे करेंगे? पचास लाख रुपया था, उसमें हमें एक लाख रुपया घटाना है, प्लस कितना करना है? पाँच लाख रुपया जो addition, this is new carrying amount. यही आंसर है इसका। क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये जो नया कॉस्टिंग है वो कितना लेना है, तो नया कॉस्टिंग हमें चौवन लाख रुपया लेना है। ठीक है, एज्यूम करते हैं कि ये, ये जो इंटीरियर पर जो खर्च किया है वो रिकॉग्निशन क्राइटेरिया मेट करता है, रिकॉग्निशन क्राइटेरिया मेट करता है, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है मान लिया। रिकॉग्निशन एसेट रिकॉग्नाइज करने के जो क्राइटेरिया है वो फुलफिल हो रहा है। ठीक है, तो वैल्यू जो निकल के आ जाएगी वो वैल्यू होगी चौवन लाख। अंडर रिकॉग्निशन प्रिंसिपल पचास लाख रुपया वैल्यू आ रही थी पहले से, पचास लाख रुपए की वैल्यू आ रही थी, उसमें से पाँच लाख रुपया ऐड करेंगे न्यू एसेट की वैल्यू, और पुराने एसेट की वैल्यू जो डिस्कार्ड कर दे उसे लेस कर देंगे, जो वैल्यू निकल के आएगी वह न्यू कैरिंग कॉस्ट आएगी। इस वैल्यू पे ये बिल्डिंग दिखेगा हमारे बैलेंस शीट में। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, बहुत आसान था। अब कह रहा है कि इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को बैलेंस शीट पे किस वैल्यू पे दिखाएंगे। ये अभी तक हमने जो डिस्कस किया, पहले हम कोई प्रॉपर्टी था इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी, वो हम खरीद के लाते हैं, परचेज करते हैं या कंस्ट्रक्ट करते हैं, कंस्ट्रक्ट किया, फिर उस पर हमने कुछ मॉडिफिकेशन किया, क्या किया, उस पर हमने एडिशन कर दिया या डिलीशन कर दिया या कुछ रिपेयर एंड मेंटेनेंस कर दिया। ठीक है, ये सब करते करते अब हम ईयर एंड पे पहुंच गए। अब ईयर एंड पे पूछ रहा है कि ईयर एंड पे कैसे आप अकाउंटिंग करोगे, ईयर एंड पे किस वैल्यू पे दिखाओगे। तो ईयर एंड पे जो हम दिखाएंगे इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को, वो हम कॉस्ट पे दिखाएंगे, कॉस्ट मॉडल फॉलो करते हैं। इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी IndAS 40 जो कहता है वो हमें कहता है कि कॉस्ट मॉडल पर दिखाना है, ना कि फेयर वैल्यू पे दिखाना है, ना कि रिवैल्यूएशन मॉडल पर दिखाना है। तो एज पर IndAS 40 इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी जो रिपोर्ट करेंगे वो कॉस्ट मॉडल पे करेंगे, ना कि रिवैल्यूएशन मॉडल पे। Revaluation model is not allowed, revaluation model is not allowed under in IndAS 40। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, बच्चे यहाँ गलती कर जाते हैं और रिवैल्यूएशन फेयर वैल्यू को रिवैल्यूएशन मॉडल मान लेते हैं। नहीं, फेयर वैल्यू पे अगर हम दिखाना है तो वो केवल नोट टू अकाउंट्स में दिखाएंगे, बट जो बैलेंस शीट में जो फिगर निकल, निकल के आएगी, बैलेंस शीट में जो फिगर दिखेगी वो केवल कॉस्ट मॉडल पे दिखेगी, कॉस्ट मॉडल पे, हिस्टोरिकल कॉस्ट मॉडल पे दिखेगी। फेयर वैल्यू पे जो है नोट टू अकाउंट में उसका फेयर वैल्यू दिखा सकते हैं। अगर अपवर्ड, अगर वैल्यू अपवर्ड रिवैल्यूएशन है तो वैल्यू उसकी बढ़ गई है, कैरिंग अमाउंट से ज़्यादा आ रही है, तो उसे नोट टू अकाउंट में हम डिस्क्लोज कर सकते हैं। बट अगर वैल्यू डाउन हो गई है तो उसे भी नोट टू अकाउंट में डिस्क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। बट जो है रिवैल्यूएशन मॉडल अडॉप्ट नहीं करना है, ओनली जो है हमें कॉस्ट मॉडल अडॉप्ट करना है। तो कैरिंग अमाउंट कॉस्ट मॉडल में कैसे निकल के आएगी, इस बात की हमें चर्चा करना है। तो ओरिजिनल कॉस्ट जो हमने ओरिजिनल एक्सपेंसेस जो खर्च किया था वो आएगा, उस पर ड्यूरिंग the year हम, हमें उस पर डिप्रिसिएशन चार्ज करना होगा एज पर यूजफुल लाइफ, और जो निकल के वैल्यू आएगी वो रिटर्न डाउन वैल्यू निकल गई। अगर रिटर्न डाउन वैल्यू जो है, अ, अगर रिटर्न डाउन वैल्यू जो है वो, अगर बुक वैल्यू जो है वो कम है फेयर वैल्यू से, अगर बुक वैल्यू कम है फेयर वैल्यू से, तो उस पर इम्पेयरमेंट लॉस भी करेंगे। If fair value of investment property is less than W D B, अगर उसका फेयर वैल्यू कम है, अगर रिटर्न डाउन वैल्यू मान लीजिए कि आपका आ रहा है पचास लाख, ओपनिंग कॉस्ट मान लीजिए सौ था, डिप्रिसिएशन दस कर दिया, अब नब्बे आ गया, और फेयर वैल्यू मान लीजिए इसका मान लीजिए पचास लाख ही आ रहा है, ठीक है। तो, तो कह रहा है कि अगर fair value, if fair value of investment property is less than WDV, then decline in value can be recognized in the books as impairment. जो इसमें जो डिक्लाइन है चालीस का वो रिकॉग्नाइज होगा। डब्ल्यू डी बी नाइन्टी आ रहा है और फेयर वैल्यू फिफ्टी लाख है, तो फिफ्टी लाख पे रिकॉग्नाइज करेंगे, फोर्टी लाख का इम्पेयरमेंट लॉस रिकॉग्नाइज करेंगे, जो रिमेनिंग वैल्यू आएगी वही वैल्यू हमें कैरिंग अमाउंट रिपोर्ट करना है। वही कह रहा है if fair value of investment property is less, fair value कितना हो गया पचास लाख हो गया, less than the W W D B कितना है नब्बे लाख है, then decline in value जो चालीस लाख का डिक्लाइन है can be recognise in the books as impairment loss, ठीक है।
उसके लिए क्या एंट्री पास करेंगे? इम्पेयरमेंट लॉस अकाउंट डेबिट जो 40 लाख से to investment property account 40 lakh से, ठीक है। और उसको इम्पेयरमेंट लॉस को हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे, चार्ज कर देंगे। यहाँ तक क्लियर है, बहुत आसान है। कुछ और बातें इससे रिलेटेड हम चर्चा करते हैं, ठीक है। If fair value of investment property at balance sheet date become higher than WDV, then it cannot be recognized in the books. अब मान लीजिए हमारा केस उल्टा हो गया, फेयर वैल्यू मान लीजिए 50 लाख की जगह 50 लाख की जगह 150 लाख हो गया, तो और डब्ल्यू डी बी कितना था हमारा केस में, W D B, W D B हमारे केस में 90 है, तो अपवर्ड जो ये तो डाउनग्रेड था 50 लाख, ये 150 लाख अपवर्ड रिवैल्यूएशन है। तो अब फेयर वैल्यू क्या 150 लाख दिखाएँगे बुक्स में, तो वही ये कह रहा है कि अपवर्ड रिवैल्यूएशन है वो अलाउ नहीं है, हमें ओनली डाउनवर्ड रिवैल्यूएशन अलाउ है। हम जो इम्पेयरमेंट लॉस ही केवल दिखाएँगे, impairment gain is not allowed, impairment gain is not allowed under IndAS 40, only impairment loss is allowed. This is the catch, आपको ध्यान रखना है। तो इम्पेयरमेंट लॉस रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, इम्पेयर, सॉरी इम्पेयरमेंट लॉस को रिकॉग्नाइज करेंगे, इम्पेयरमेंट गेन है तो उसे रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, तो अपवर्ड रिवैल्यूएशन अलाउड नहीं है। If fair value of investment property at balance sheet date become higher than WDV, fair value ज़्यादा हो गया, फेयर वैल्यू 150 करोड़ हो गया, WDV नब्बे करोड़ था, then it cannot be recognized in the books. It cannot be recognized. It means that upward revaluation is not allowed. Upward revaluation allowed नहीं है. Impairment allowed है, अब impairment loss allowed है, impairment gain not allowed है. सिंपल है. आगे कहता है as per IndAS 40 fair value can be reported in notes to account. Fair value को कैसे रिपोर्ट करना है? फेयर वैल्यू को बैलेंस शीट में नहीं नोट करना, रिकॉग्नाइज करना, बैलेंस शीट में नहीं, इसे नोट्स टू अकाउंट में, नोट टू अकाउंट में हमें दिखाना है फेयर वैल्यू को। It will be choice of entity but fair value disclosure, और जो आईसीएआई जो हमें कहता है वो हमें फेयर ऑलवेज कहता है फेयर वैल्यू पे डिस्क्लोज करना है। आईसीएआई के अकॉर्डिंग फेयर वैल्यू पे डिस्क्लोज करना, बट एंटिटी के पास चॉइस है और फेयर वैल्यू को डिस्क्लोज करे ना करे, पर as per ICAI fair value should be disclose in the notes of account. ठीक है, अगर कोई एंटिटी फेयर वैल्यू पे रिपोर्ट करना चाहता है तो क्या ऐसे ही रिपोर्ट कर लेगी या कुछ करना पड़ेगा? तो वही कहता है IndAS 40 कि कोई एंटिटी फेयर वैल्यू पे अगर रिपोर्ट करना चाहता है तो उसके लिए कंडीशन है। पहले तो आपको इंडिपेंडेंट वैल्यूअर से फेयर वैल्यू को वैल्यू कराना है, ना कि खुद से ही आप वैल्यू कर लो, खुद से ही वैल्यू को बढ़ा दो, तो इससे है ना सही प्रेजेंटेशन नहीं होगा। जो यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो उनके लिए सही नहीं होगा। तो, तो सही अगर फेयर वैल्यू पे रिपोर्ट करना है तो सबसे पहले आपको इंडिपेंडेंट वैल्यूअर से आपको वैल्यू कराना है, then it आपको रिपोर्ट करना, वो भी रिपोर्ट जो करना है inclusive of all component wise reporting नहीं करनी है। जैसे टायर, जैसे हमने बताया कि टायर को अलग नहीं और बाकी पार्ट गाड़ी के पार्ट को अलग नहीं, component wise value of asset can not be considered as additionally. जैसे मान लो कि हमने दूसरा एग्जांपल जो है बिल्डिंग का लिया और इंटीरियर का लिया, तो बिल्डिंग के वैल्यू में अगर इन्हेंसमेंट है तो केवल बिल्डिंग के वैल्यू को हम इन्हेंस नहीं करेंगे। तो हमें टोटल इंटीरियर, टोटल बिल्डिंग और इंटीरियर दोनों की वैल्यू को, टायर और कार के इंटीरियर, कार के अदर बॉडी जो है वो दोनों को इंटीग्रल पूरे सेट रिपोर्ट करना है। तो उसकी दो कंडीशन है, पहले तो आप उसको इंडिपेंडेंट वैल्यूअर से वैल्यू कराइए, फिर उसको कंप्लीट पैकेज के रूप में रिपोर्ट कीजिए। जो जैसे कि बिल्डिंग में लिफ्ट होता है, एसी होता है, तो इस उसकी वैल्यू को भी साथ लेके आपको रिपोर्ट करना है। It should be reported as a complete package inclusive और इंटीग्रल एसेट, जो भी इंटीग्रल एसेट है उसके साथ रिपोर्ट करना है। तो अभी जो हमने चर्चा करी उसको समराइज करते हैं। मेजरमेंट बैलेंस शीट डेट पे कैसे करेंगे? मेजरमेंट बैलेंस शीट डेट पे करने के लिए सबसे पहले हम ओरिजिनल कॉस्ट लेंगे। सबसे पहले हम ओरिजिनल कॉस्ट लेंगे, उस पर डिप्रिसिएशन चार्ज करेंगे, फिर उसमें इम्पेयरमेंट कोई लॉस आ रहा है तो इम्पेयरमेंट लॉस लगाएँ, गेन को इग्नोर करेंगे, वो जो निकल के वैल्यू आएगी वो हमारा कैरिंग अमाउंट है। यहाँ तक क्लियर है। उसके लिए जो एंट्री बनेगी इम्पेयरमेंट लॉस के लिए, इम्पेयरमेंट लॉस को डेबिट करेंगे, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी को क्रेडिट करेंगे और फिर इम्पेयरमेंट लॉस को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे। ठीक, अपवर्ड रिवैल्यूएशन अलाउ नहीं है, <clears throat> upward revaluation allow नहीं है, ठीक है।
Upward revaluation is not allowed. और फेयर वैल्यू जो है वो कहाँ डिस्क्लोज करेंगे, वो नोट टू अकाउंट में डिस्क्लोज कर देंगे। ये ध्यान रखिएगा, एमसीक्यू में आ सक सकता है। तो फेयर वैल्यू जो है हमें कहाँ रिपोर्ट करना है, fair value reported in note to account. और क्या ये मैंडेटरी है? ये मैंडेटरी नहीं है, ये चॉइस है एंटिटी की, वो नोट टू अकाउंट में फेयर वैल्यू को रिपोर्ट करे ना करे। बट जो as per ICAI, ICAI recommend करता है कि फेयर वैल्यू को आप नोट टू अकाउंट में दिखाएँ। और फेयर वैल्यू को दिखाना है तो उसके लिए आपको इंडिपेंडेंट वैल्यूअर से वैल्यू कराना होगा और उसे कंप्लीट पैकेज के रूप में रिकॉर्ड करना, ना कि कंपोनेंट वाइज रिकॉर्ड करना है। ठीक है, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो आप डिस्कस करते हैं। On first April two thousand one an entity acquire investment property building for रुपये फोर्टी लाख, चालीस लाख रुपए में कोई बिल्डिंग खरीदा। Management estimate the useful life of the building बीस twenty years from the date of acquisition. The residual value of the building is two lakh. Management believe that the straight line depreciation method लगाना है। Method reflect the pattern in which expect consumer building future economic value. What is the carrying out, carrying amount पूछ रहा है, क्या होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। कह रहा है कि कोई बिल्डिंग खरीदा है चालीस लाख रुपया में, जिसकी यूजफुल लाइफ ट्वेंटी ईयर्स है और रेजिडुअल वैल्यू जो है वो दो लाख है और डिप्रिसिएशन जो चार्ज कर रहे हैं वो एस एल एम बेसिस पे, तो कैरिंग अमाउंट क्या होगी। सिंपल है, चालीस लाख की प्रॉपर्टी थी, कॉस्ट ऑफ एसेट, डिप्रिसिएबल अमाउंट कितना हो गया, चालीस लाख माइनस दो लाख, दो लाख जो रेजिडुअल वैल्यू निकल के दो लाख लेस करना है तो निकल के जो वैल्यू आएगी वो अड़तीस लाख। अड़तीस लाख पे अब आपको डिप्रिसिएशन लगाना है। एस एल एम फॉलो कर रहे हैं, ट्वेंटी ईयर्स की लाइफ है तो अड़तीस divided by twenty, one point nine lakh रुपया जो है एनुअल डिप्रिसिएशन आ गया। Depreciable amount divided by useful life, जो वैल्यू निकल के आएगी one point nine lakh, one point nine lakh, ये हमारा डिप्रिसिएशन का अमाउंट आ गया उस साल का। तो कैरिंग अमाउंट कितना होगा पूछ रहा है, कैरिंग अमाउंट कितना हो जाएगा, कॉस्ट में से लेस कर देंगे डिप्रिसिएशन तो हमारा कैरिंग अमाउंट निकल के आएगा forty minus one point nine lakh, that is thirty eight point one lakh is the carrying amount. <coughs> तो कैरिंग अमाउंट कैसे निकल गया, क्लियर है। चालीस लाख की आ, का एसेट था, दो लाख डिप्रिसिएबल अमाउंट था, दो, दो लाख स्क्रैप वैल्यू था, तो स्क्रैप वैल्यू लेस करके depreciation S L M basis पर निकाल दिया तो चालीस लाख में से डिप्रिसिएशन घट के अड़तीस लाख आ गया। This is the carrying amount of investment property.
अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ठीक है, the value, the fair value of investment property जो बिगिनिंग पे है, पंद्रह सोलह के बिगिनिंग पे ट्वेंटी फाइव मिलियन पाउंड है, और at the end of, uh, fifteen sixteen, पंद्रह सोलह को एंड में कितना है, बत्तीस मिलियन। तो ओपनिंग जो है, ओपनिंग वैल्यू जो है वो पच्चीस मिलियन का है, ट्वेंटी फाइव मिलियन, और क्लोजिंग वैल्यू जो है थर्टी टू मिलियन है। अब आगे कहता है there is an air conditioning plant which was purchased at the beginning of thirteen fourteen for one million pound. Air conditioning plant जो हमने एसी प्लांट जो खरीदा था तेरह चौदह में, उसकी वैल्यू है एक million pound. It is depreciated at ten percent per annum and lift installed at the building eleven twelve costing one point two million, which is also depreciated at the rate of ten percent per annum. As per paragraph fifty of IndAS 40, the company wishes to present an all-inclusive fair value. All-inclusive मतलब component wise नहीं, all-inclusive fair value of investment property, component wise नहीं करना है, उसकी पॉलिसी है कंपनी की। Assume depreciated book value of the equipment represent the fair value at the end of the year. Company is in dilemma, procedure to be followed. कैसे फेयर वैल्यू को रिपोर्ट करना, करना है ये कंपनी पूछ रही है आपसे। आप सीए हैं कंपनी के, आ, आपसे कंपनी पूछ रही है सीए साहब ये हमारी कंपनी की सिचुएशन है, पच्चीस कंपनी की सिचुएशन है, पच्चीस मिलियन ओपनिंग वैल्यू था, थर्टी टू मिलियन क्लोजिंग वैल्यू है। इस, इस थर्टी टू मिलियन के, इस थर्टी टू मिलियन के दो टुकड़े हैं। इस थर्टी टू मिलियन में एक, एक टुकड़ा क्या है, एसी का है, दूसरा टुकड़ा क्या है, एसी का है, दूसरा टुकड़ा जो है एसी प्लांट वाज परचेज, दूसरा टुकड़ा क्या है, लिफ्ट है, लिफ्ट है, बाकी ठीक है, एसी है, लिफ्ट है, बाकी का अदर एसेट है। ये तीन टुकड़े हो गए। ये the fair value of investment property at the beginning of the पच्चीस million dollar at the end of thirty two million. AC की वैल्यू जब दो हज़ार तेरह चौदह में, दो हज़ार तेरह चौदह में ख़रीदा था, उसकी वैल्यू कितनी है, उसकी वैल्यू कितनी है, one million dollar, one million pound.
और डिप्रिसिएशन का रेट है टेन परसेंट। ठीक है, सबसे पहले जो क्वेश्चन में दिया रहता है वो आपको नोट डाउन करना होता है इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को, जिससे कि आपको समझने में आसानी होती है। लिफ्ट इंस्टॉल किया है वन पॉइंट टू पाउंड का, 1.2 मिलियन पाउंड का, और लिफ्ट जो है ग्यारह बारह की है। इस पे भी डिप्रिसिएशन जो है टेन परसेंट है एस एल एम है। तो आपको कहता है फेयर वैल्यू निकालना, बाकी का जो बैलेंस निकल के आएगा अदर एसेट की वैल्यू है। इस थर्टी टू मिलियन के तीन टुकड़े हो गए। तो हमने जो एसी खरीदा है, हमने जो एसी खरीदा है वो तेरह चौदह में खरीदा, और अभी ये है जो साल जो क्वेश्चन दे रखा है वो पंद्रह सोलह का, पंद्रह सोलह के एंड पे हम अभी हैं। तो तेरह चौदह से पंद्रह सोलह में कित, कितने हो गए, कितने ईयर्स हो गए, थ्री इयर्स। और लिफ्ट जो था दो हज़ार ग्यारह बारह में खरीदा, तो ग्यारह बारह से पंद्रह सोलह कितने हो गए, फाइव इयर्स। तो थ्री इयर्स का क्या मतलब हो गया, थर्टी परसेंट, दस परसेंट की रेट से। फाइव इयर्स का क्या मतलब हो गया, फिफ्टी परसेंट, दस इंटू पाँच, दस परसेंट एक साल का तो पाँच साल का पचास परसेंट हो गया। दस परसेंट एक साल का तो तीन साल का कितना, तीस परसेंट हो गया। तो तीस परसेंट एसी पे लगा दीजिए और पचास परसेंट लिफ्ट पे आप डिप्रिसिएशन लगा दीजिए। तो एक मिलियन की वैल्यू पे तीस परसेंट डिप्रिसिएशन काटने के बाद जो वैल्यू निकल के आएगी वो पॉइंट सेवन मिलियन आएगी। एक मिलियन का था उस पर तीस थर्टी परसेंट डिप्रिसिएशन चार्ज कर दिया तो सेवेंटी परसेंट वैल्यू रह गई, तो सेवेंटी पॉइंट सेवन मिलियन हो गया। एसी का। लिफ्ट का जो वैल्यू हो गया वो वन पॉइंट टू मिलियन था, उसमें फिफ्टी परसेंट डिप्रिसिएशन लग गया, फिफ्टी परसेंट जो शेष रह गया वैल्यू पॉइंट सिक्स मिलियन रह गया। जो बैलेंस जो फिगर आ गया वो निकल के अदर एसेट की वैल्यू आ गई। तो इस ये जो बैलेंस जो थर्टी टू मिलियन हो गया, ये जो बैलेंस जो फेयर वैल्यू हो गया वो थर्टी पॉइंट सेवन मिलियन हो गया। इस, इसको हम नोट टू अकाउंट में डिस्क्लोज करेंगे। थर्टी पॉइंट सेवन को नोट टू अकाउंट में डिस्क्लोज कर देंगे। We have assume that depreciation is charge on S L M basis. हमने एज्यूम किया डिप्रिसिएशन जो है एस एल एम बेसिस पे चार्ज होता है। और ये जो स्टेटमेंट हमने बनाया है, statement showing fair value of investment property, ये जो स्टेटमेंट हम बनाए, स्टेटमेंट कैसे बनाया है, statement showing fair value of investment property, fair value of air conditioning plant इतना, fair value of lift point six million, fair value of investment property thirty point seven million, total fair value thirty two million. इस प्रकार से जो फेयर वैल्यू निकल के आएगी ये हमें नोट टू अकाउंट में डिस्क्लोज करना। इस इस फेयर वैल्यू को थर्टी टू लाख को, थर्टी टू मिलियन को हम नोट टू अकाउंट में डिस्क्लोज करेंगे, ना कि हम इसे बैलेंस शीट में डिस्क्लोज करेंगे, कैरिंग बैलेंस शीट फिगर में नहीं, इसे नोट टू अकाउंट में डिस्क्लोज करेंगे। यहाँ तक क्लियर है? बहुत आसान था। मतलब कंपोनेंट वाइज हम डिस्क्लोज नहीं कर आ, करें, केवल मान लीजिए किसी एक की वैल्यू बढ़ गई है तो हमें केवल एसी का वैल्यू नहीं दिखाना है या केवल लिफ्ट का वैल्यू नहीं दिखाना, हमें सारे कम सारे का वैल्यू इंटीग्रल कंबाइन करके इंटीग्रेट करके सभी दिखाना है। ठीक है, जो कि थर्टी टू मिलियन है, उसका ब्रेकअप ये रहा। ऐसे करके हम नोट टू अकाउंट में प्रेजेंट करेंगे। ठीक है, अब कभी-कभी क्या होता है बेटे, मान लो कोई एसेट हम as a investment property use कर रहे थे, अब उसे हम रेंट पे लगा देते हैं। जो हम रेंट पे लगा रहे थे उसे हम बिजनेस यूज में कर रहे हैं। मान लीजिए कि हमारा बिजनेस बड़ा हो गया, कभी-कभी क्या होता है कि मान लीजिए हमारा कोई बिजनेस फैल गया, हमारी चार बिल्डिंग थी, चार बिल्डिंग, एक बिल्डिंग पे हम बिजनेस कर रहे थे, बाकी तीन बिल्डिंग को किराए पे लगा दिया। अब हमारा बिल्डिंग, अब हमारा बिजनेस फैल गया, बड़ा हो गया, तो हमें और भी बिल्डिंग की आवश्यकता पड़ी ऑफिस चलाने के लिए, तो हमने, हमने जो रिमेनिंग थ्री बिल्डिंग था उसे भी हमने बिजनेस के लिए ऑक्यूपाइड कर लिया, उसे भी हमने बिजनेस के लिए यूज कर लिया। तो जो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी थी पहले जिसे हम रेंट पे ले रहे थे, अब उसे हमने बिजनेस के यूज के लिए लिया, तो बिजनेस के लिए यूज कर लिया। तो अब उसकी अकाउंटिंग कैसे करेंगे उसकी चर्चा हम यहाँ करने वाले हैं। या इसका रिवर्स केस हो सकता है कि हमारा स्लो डाउन चल रहा है, जैसे अभी इकोनॉमी में स्लो डाउन है, रिसीजन है, तो जो प्रॉपर्टी हम बिजनेस के लिए यूज कर रहे हैं उस प्रॉपर्टी को हम रेंट के लिए दे दिया। जगह खाली पड़ा था, बिल्डिंग कोई यूज हो नहीं रहा था, अब उस बिल्डिंग को हम मैनेजमेंट ने डिसाइड कर लिया है कि अब उस बिल्डिंग को किराए पे दे देंगे और उसने किराए पे दे दिया। तो हमने प्रॉपर्टी का क्या किया, हमने ट्रांसफ़र कर दिया, उसके यूज को चेंज कर दिया। पहले हम बिजनेस के लिए करते थे तो हमने इन्वेस्टमेंट के लिए कर दिया। अब इन्वेस्टमेंट के लिए करते थे अगर हम तो बिजनेस के लिए यूज कर लिया, दोनों केस हो सकता है। तो इस केस में हम अकाउंटिंग कैसे करेंगे उसी की चर्चा करना है। As per provision of the IndAS 40, transfer of investment property can be made from one IndAS to other IndAS. जो IndAS है हमारा जो है ऐसे ट्रांसफर को अलाउ करता है, करता है, आप कर सकते हैं। आप बिजनेस से यूज़ से रेंटल यूज़, रेंटल यूज़ से बिजनेस यूज कर सकते हैं। तो क्या सिनेरियो बन सकता है? पहले मान लीजिए हेल्ड फॉर यूज था, अब है, है ना हेल्ड फॉर रेंटल या एप्रिसिएशन। तो हेल्ड फॉर यूज था तो पीपी IndAS 16 एप्लीकेबल था, अब ट्रांसफर करने के बाद जो एप्लीकेबिलिटी आ जाएगी वो चेंज हो जाएगी IndAS की, IndAS 40 एप्लीकेबल होगा। उसी प्रकार अब पहले जो हेल्ड फॉर रेंटल था या सेल के लिए था, इस पे कि IndAS 40 एप्लीकेबल अट्रैक्ट होता था, अब हमने उसको डिसाइड कर लिया कि बिजनेस के लिए यूज करेंगे। अब बिजनेस के लिए यूज करते ही उस पर कौन सा एप्लीकेबल होगा IndAS, IndAS 16 PP. पहले एज ए इन्वेंट्री यूज करते थे और फ्लैट को खरीदते बेचते थे, बिल्डिंग को खरीदते बेचते थे। अब हमारा बिजनेस बंद हो गया खरीदने बेचने का, अब उसे हमने <clears throat> रेंट पे लगा दिया तो IndAS 40 अट्रैक्ट हो गया। पहले एज ए इन्वेंट्री यूज करते थे, पहले एज ए इन्वेंट्री यूज करते थे, अब एज रेंटल इनकम कमाने के लिए यूज करते हैं। पहले उसी का रिवर्स के पहले रेंटल के लिए यूज करते हैं, करते थे, अब उसे इन्वेंट्री के लिए यूज करते हैं। तो इस प्रकार आपने देखा कि एप्लीकेशन जो है IndAS का वो चेंज हो गया। पहले IndAS 16 था तो 16 से 40 हो गया, पहले 40 अप्लाई होता था अब 16 हो रहा है। पहले IndAS 2 अप्लाई होता था तो अब IndAS 40 अप्लाई हो रहा है, IndAS 40 अप्लाई होता था तो अब IndAS 2 अप्लाई हो रहा है। तो इस केस में अकाउंटिंग कैसे करेंगे उसी बात की चर्चा हम यहाँ करेंगे। सबसे पहले <coughs> सबसे पहली बात जो निकल के आ रही है, ऐसे चेंज करने पे, ऐसे यूज करने पे, ऐसे ट्रांसफर करने पे कोई जर्नल एंट्री नहीं होगा। सबसे बड़ी बात, सर क्या हमें जर्नल एंट्री पास करनी होगी? पहले हम बिजनेस के लिए यूज करते थे, <clears throat> अब हम रेंटल के लिए यूज करेंगे। सर कोई जर्नल एंट्री पास करनी है? बेटे कोई जर्नल एंट्री पास नहीं करनी है। There will be no journal entry in the books for such transfer. ऐसे ट्रांसफर के लिए कोई जर्नल एंट्री नहीं करना, केवल तो, तो सर मजे आ गए, कोई जर्नल एंट्री नहीं पास करना, तो कैसे पता चलेगा कि हमने यूज चेंज कर दिया है, ऐसे ट्रांसफर कर दिया है, कैसे पता चलेगा बैलेंस शीट के यूजर को? पता चलेगा बेटे, उसे हम डिस्क्लोज करेंगे नोट टू अकाउंट में under appropriate heading. But disclosure shall be updated, disclosure को अपडेट कर, करेंगे अप्रोप्रिएट हेडिंग में डिस्क्लोज करेंगे। <clears throat> तो इसके लिए कोई जर्नल एंट्री नहीं पास होगी, बट इसके, इसका प्रॉपर डिस्क्लोजर करेंगे, अंडर अप्रोप्रिएट हेडिंग में डिस्क्लोज करेंगे, ठीक है। फिर आगे कहता है transfer from one IndAS to other will be made at carrying amount. जो ट्रांसफर करेंगे वो कैरिंग अमाउंट पे, जो वैल्यू पे, जैसे पहले सौ, जैसे पहले मान लीजिए सौ लाख पे आ रहा था, सौ लाख पे आ रहा था, तो नया वैल्यू जो ट्रांसफ़र की वैल्यू होगी वो भी सौ लाख ही होगी। पहले 120 लाख का आ रहा था तो अब भी नई वैल्यू जो है कैरिंग अमाउंट 120 लाख ही आएगी। वैल्यू में कैरिंग अमाउंट में कोई चेंज नहीं होगा due to such transfer, due to such usage. ऐसे यूसेज से कैरिंग अमाउंट पे कोई असर नहीं पड़ना, कैरिंग अमाउंट सेम होगा, कैरिंग अमाउंट में कोई चेंज नहीं होगा। There will be no change, there will be no change in carrying amount, ये आपको ध्यान रखना है। कैरिंग अमाउंट में कोई चेंज नहीं होगा, जर्नल एंट्री भी कोई पास नहीं करनी है और डिस्क्लोजर देना है। तो तीन बातें हो गई। पहली बात क्या है, कोई जर्नल एंट्री नहीं करना है। दूसरी बात क्या है, अप्रोप्रिएट डिस्क्लोजर करना है। तीसरा जो बात क्या है, वो कैरिंग अमाउंट पे ही जो वैल्यू निकल के ओपनिंग वैल्यू आ रही थी वही वैल्यू क्लोजिंग वैल्यू आएगी, कैरिंग अमाउंट पे ही हम लेंगे। इसका क्या मतलब हो गया, it means that there will be no measurement under previous IndAS before making transfer of asset. मतलब ट्रांसफ़र, केवल ट्रांसफ़र करने के लिए कोई फिर से दोबारा वैल्यूएशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम पुराने वैल्यूड अमाउंट पे ही कैरी कर सकते हैं। There will be no valuation. ठीक है, तो कोई जर्नल एंट्री नहीं करना है, डिस्क्लोजर करना है कि हमने ये यूसेज चेंज कर दिया है, ट्रांसफ़र कर लिया है अंडर अप्रोप्रिएट हेडिंग। फिर जो कैरिंग अमाउंट है वही आएगा, जो पुराना कैरिंग अमाउंट था वही कैरिंग अमाउंट है। Transfer from one day to another will be made at carrying amount, जो पुराना कैरिंग अमाउंट था वही कैरिंग अमाउंट आएगा, वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा, नो और कोई मेजरमेंट कोई रिवैल्यूएशन नहीं होगा। हाँ, जब हम ट्रांसफ़र ऐसे कर चुके होंगे, जब हम ऐसे ट्रांसफ़र कर देंगे आफ्टर कंप्लीटिंग ट्रांसफ़र प्रोसेस, जब हम ट्रांसफ़र कर देंगे तो measurement of, of the property will be made as per new IndAS. Sir ये क्या बात कर दी, समझ नहीं आया। पहले क्या था प्रॉपर्टी, रेंट के लिए था, रेंट के लिए मान लो सौ रुपये पे आ रहा था, फिर हमने इसका यूज चेंज कर दिया, अब इसको बिजनेस के लिए यूज कर लिया, तो अब कितना न्यू कैरिंग अमाउंट लेना है, बिजनेस में भी <coughs> जो कैरिंग अमाउंट होगा वो सौ ही होगा। क्या इसके लिए कोई जनरल एंट्री पास करना है? नो जनरल एंट्री। ठीक है, अब ईयर एंड पे आ गए, रिपोर्टिंग डेट पे आ गए। तो अब पूछता है अब क्या करना है, अब इस सौ रुपये के पे क्या करना है। तो अब जो IndAS 40 कहता है, अब जो है, इस पे जो नए यूसेज के अकॉर्डिंग, नए यूसेज के अकॉर्डिंग IndAS applicable होगा। अगर यह बिजनेस के लिए यूज हो रहा है तो IndAS 16 applicable होगा, अगर इन्वेंट्री के लिए यूज हो रहा है तो IndAS 2 applicable होगा फॉर वैल्यूएशन। अगर यह इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के तौर पे यूज हो रहा है तो IndAS 40 applicable होगा। तो कह रहा है at the end of the day, at the reporting date, after completing transfer process, हाँ, after completing transfer process measurement of property will be made as per new IndAS। ठीक है, तो यहाँ देखिए स्टेप वन में हमने क्या किया, यहाँ कंफ्यूजन दूर करते हैं। तो स्टेप वन में था, पहले से हम रेंट पे यूज करते थे। तो स्टेप टू में हमने क्या किया, बिजनेस के लिए किया, कोई चेंज किया हमने वैल्यू में, कोई वैल्यू चेंज नहीं। अब स्टेप थ्री में वैल्यू चेंज हो सकता है, अब जो भी चेंज करना है वो as per new IndAS, new IndAS जो भी यूसेज के अकॉर्डिंग <coughs> जो भी IndAS applicable होता है उसके अकॉर्डिंग हमें रिपोर्ट करना है, बस इतनी सी बात है। At the end of the year, at the end, at the reporting date, जब ट्रांसफर हो जाएगा तो property will be valued as per new IndAS, बस इतनी सी बात है। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन, तब आपको मोर क्लैरिटी मिलेगी। Moon Limited has purchase a building on first April 2001 at a cost of 10 million. 10 million का कोई बिल्डिंग खरीदा है मून लिमिटेड ने, ठीक है। The building was use as a factory by Moon Limited, factory के तौर पर, अ, मून लिमिटेड यूज कर रहा था। And was measure under cost model, और कॉस्ट मॉडल यूज कर रहा था। क्वेश्चन हमें इंफॉर्मेशन दे रहा है कि 10 मिलियन का कोई कॉस्टिंग का बिल्डिंग है, फैक्ट्री के रूप में यूज कर रहा है, तो इसका मतलब IndAS 16 applicable होगा कॉस्ट मॉडल, और कह रहा है कॉस्ट मॉडल अप्लाई कर रहे थे। The expected useful life of building is estimated 10 year, 10 years की लाइफ एक्सपेक्ट किया। Due to decline in demand of the product, company does not need the factory anymore and has rented out, rented out कर दिया बिल्डिंग। पहले ये खुद यूज करते थे फैक्ट्री के लिए, अब हमने रेंट आउट कर दिया। रेंट आउट करते ही हमारे दिमाग में क्या चलेगा, IndAS 40। पहले कौन सा था IndAS, IndAS 16 से अब आ गए हम IndAS 40 पे रेंट आउट कर दिया to third party from first April two thousand five. On this date fair value of building is eight million. इस डेट पे फेयर वैल्यू जो था, फेयर वैल्यू था एट मिलियन था, ठीक है, कैरिंग अमाउंट नहीं है, ये फेयर वैल्यू है। Moon Limited uses cost model for accounting of investment property. Investment property account करते भी कैसे हैं? कॉस्ट मॉडल ही करते हैं, रिवैल्यूएशन मॉडल नहीं करते हैं। Investment revaluation model is not allowed. हाँ, फेयर वैल्यू आप नोट टू अकाउंट में दिखा सकते हैं। तो अब आपको इसका ट्रीटमेंट बताना है, क्या ट्रीटमेंट होगा। सबसे पहले हमें कैरिंग अमाउंट निकालना होगा फैक्ट्री का 2005 को, एक चार दो हज़ार पाँच को कैरिंग अमाउंट निकाल निकालना होगा। तो ओरिजिनल कॉस्ट कितना था? दस मिलियन का था। एक चार दो हज़ार एक को दो दस मिलियन का था। डिप्रिसिएशन चार साल के लिए लगाएँगे, डिप्रिसिएशन चार साल के लिए लगाएँगे, कितना आ जाएगा? फोर मिलियन, ठीक है, क्योंकि एस्टिमेटेड लाइफ टेन ईयर्स है, ten divided by ten into four, कैसे फोर आया? Ten divided by ten into four, ये निकल के आएगा फिगर, ये फोर मिलियन। तो कैरिंग अमाउंट कितना हो गया? सिक्स मिलियन। तो न्यू न्यू कैरिंग अमाउंट कितना हो गया? एक चार दो हज़ार पाँच को सिक्स मिलियन, ठीक है। We will transfer given factory IndAS सोलह to IndAS forty at six million. ये जो ट्रांसफर होगा कितने पे होगा? सिक्स मिलियन पे होगा, which is carrying amount of the property on such date. ये कैरिंग अमाउंट पे ही होगा। आपने देखा इस, इस वैल्यू में कोई चेंज हुआ, कोई ट्रीटमेंट में चेंज हुआ? हमने सिंपल जो पहले अकाउंटिंग करते तो वही अकाउंटिंग करते, अकाउंटिंग अभी भी किया। दस मिलियन की वैल्यू था, हम हमें डिप्रिसिएशन लगाना था, डिप्रिसिएशन लगा दिया, जो कैरिंग अमाउंट निकल गया वही कैरिंग अमाउंट पे, उसी पुराने कैरिंग अमाउंट पे हम IndAS सोलह से IndAS 40 पे आ गए। IndAS इस ट्रांसफर की वजह से हमने वैल्यू में कोई चेंज नहीं किया, ठीक है। We can not incorporate fair value eight million in the books of account. Books of account में आठ लाख रुपया आप नहीं ले सकते क्योंकि वैल्यू निकल के जो आ रही है रिटर्न डाउन वैल्यू वो छः लाख है, सिक्स मिलियन है, एट मिलियन नहीं है, क्योंकि IndAS 40 जो है, IndAS 40 जो है upward revaluation, upward revaluation allow नहीं करता है। अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था, तो अपवर्ड रिवैल्यूएशन अलाउ नहीं करता है IndAS 40, तो एट मिलियन की वैल्यू हमें नहीं लेना है, and does not allow upward revaluation, ठीक है। IndAS 40 upward revaluation allow नहीं करता है, इसीलिए एट मिलियन की वैल्यू नहीं दिखाना है हमें। हमें जो कैरिंग अमाउंट जो है उसी पे दिखाना है। Disclosure of fair value eight million can be made in note to account as per measurement rule, ठीक है। आप हाँ डिस्क्लोज कर सकते हैं फेयर वैल्यू को, प्रोवाइडेड कि आपने कंपिटेंट वैल्यूअर से, रिकॉग्नाइज वैल्यूअर से वैल्यू करवा लिया हो आ, और उसका सर्टिफिकेट आपके पास हो, तो वैल्यू कराने के बाद एट मिलियन आप उसको केवल, वो भी केवल नोट टू अकाउंट में दिखा सकते हैं, ना कि बैलेंस शीट में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। बैलेंस शीट में नहीं दिखाना है, बैलेंस शीट में नहीं दिखाना एट मिलियन को। <clears throat> वो कहाँ दिखाएँगे? एट मिलियन को आप दिखाएँगे नोट टू एट मिलियन किस वजह से आप दिखाएँगे? ये eight million due to IndAS 40। अब क्योंकि अब जो उसका ट्रीटमेंट होगा वह नए वाले IndAS के अकॉर्डिंग होगा। तो ये तीन स्टेप था। पहले स्टेप में हमने क्या किया? पहले स्टेप में हमने कोई जर्नल एंट्री पास किया? नहीं किया, ड्यू टू सच ट्रांसफर। <coughs> केवल हम डिस्क्लोज कर देंगे बुक्स में कि हमने इस हेडिंग से, हमने इस यूज से दूसरे यूज के लिए हमने कर लिया। फिर कैरिंग अमाउंट जो निकल के आएगा वही पुराना वाला कैरिंग अमाउंट है, जो सिक्स मिलियन जो था वही कैरिंग अमाउंट अभी भी होगा। कैरिंग अमाउंट में कोई चेंज नहीं होगा due to such transfer, due to such deviation use. जो नेचर ऑफ यूज जो चेंज कर लिया, सेल्फ यूज से हमने रेंट पे कर लिया, उससे उससे वैल्यू में कोई असर नहीं हुआ। अब जो रिपोर्टिंग डेट पे जो रिपोर्टिंग होगी, अब जो बैलेंस शीट डेट पे जो रिपोर्टिंग होगी, एक सिक्स मिलियन की रिपोर्टिंग न्यू IndAS जो भी अप्लाई होगी, न्यू IndAS जो अप्लाई होगी एज पर their nature और प्रॉपर्टी, वो अप्लाई होगी IndAS 40। IndAS 40 में कह रहा है कि अपवर्ड रिवैल्यूएशन अलाउ नहीं है, फेयर वैल्यू हाँ आप नोट टू अकाउंट में दिखा सकते हैं, पर अपवर्ड नहीं, ओनली डाउनवर्ड फेयर वैल्यू दिखा सकते हैं। तो वही चीज़ है, आठ मिलियन को आप नहीं दिखा सकते। अगर ये छः मिलियन हो गया होता तो नोट टू अकाउंट में रिपोर्ट कर सकते थे। Disclosure of fair value of eight million can be made in note to account as per measurement date. Eight million को आप नोट टू अकाउंट में दिखा सकते हैं, एट मिलियन को आप नोट टू अकाउंट में दिखा सकते हैं। अपवर्ड रिवैल्यूएशन को बुक्स में इनकॉर्पोरेट नहीं कर सकते हैं। जो बुक्स में बुक बुक बुक्स में है आप इनकॉर्पोरेट नहीं कर सकते। हाँ, केवल आप नोट टू अकाउंट में अपवर्ड या डाउनवर्ड रिवैल्यूएशन को दिखा सकते हैं। Disclosure of fair value of eight million can be made in note to account. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं। सिंपल था, इसमें तीन स्टेप था। पहले स्टेप में कोई जर्नल एंट्री पास नहीं करनी है, दूसरा स्टेप था कैरिंग अमाउंट जो आ, आ रहा होगा वही कैरिंग अमाउंट लेना है, ठीक है। जो कैरिंग अमाउंट आ रहा होगा वही वही कैरिंग अमाउंट लेना है। और तीसरा जो अब जो कैरिंग अमाउंट आ रहा है उस पर जो IndAS एप्लीकेबल होगा रिपोर्टिंग डेट पे वही IndAS अप्लाई करेंगे। जैसे नया वाला IndAS 40 है तो 40 अप्लाई कर देंगे। जो नए नया IndAS अप्लाई होगा उसके हिसाब से अब हम रिपोर्टिंग करेंगे। कैरिंग अमाउंट अब उसके हिसाब से अगर चेंज हो रहा है तो हम उससे चेंज कर देंगे, बट कब चेंज करेंगे? At the end of reporting date, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं for more clarity. X limited X limited has an investment property building which is carried in balance sheet on March 15 lakh. During the year, X Limited has stopped letting out the building and use it to office. मतलब पहले इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी यूज हो रहा था, पहले इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी स्टॉप लेटिंग कर दिया, अब उसको ऑफिस प्रीमाइस के लिए यूज कर लिया, ठीक है। On thirty first March two thousand one management estimates the recoverable amount of the building 10 lakhs and remaining useful life 20 years. How should uh, uh, how should X Limited account for the above investment property? एक चीज़ यहाँ बताना मैं आपको भूल गया, एक अभी ध्यान आ गया मुझे, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। यह जो चेंज है इसके ट्रांसफ़र जब हम ऐसे ट्रांसफ़र जब हम करते हैं तो इसके लिए हमारे पास सब्सटेंशियल एविडेंस होना चाहिए, हमारे पास एविडेंस होना चाहिए, ना कि केवल मैनेजमेंट के इंटेंशन पे, on the basis of management intention हम ऐसा नहीं कर सकते। हमने एक्चुअली में वो काम कर दिया, अगर हमने एक्चुअली पे रेंट पे लगा दिया हो या एक्चुअली जैसे हमने बिजनेस के लिए करते हैं करते थे तो अब हम रेंट पे दे दिए तो एक्चुअली हमने रेंट पे लगा दिया हो, this is the evidence. पहले हम रेंट के लिए देते तो, तो बिजनेस के लिए यूज कर रहे हैं करने लगे तो एक्चुअली में हम बिजनेस में यूज कर रहे हो, this is the evidence, तभी ये अप्लाई होगा, अदरवाइज ये अप्लीकेबल नहीं होगा, अदरवाइज ट्रांसफर नहीं मानेंगे, ठीक है। अब आइए पुनः इस क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन जो कह रहा है कि पहले हम इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के तौर पे यूज कर रहे थे, अब हमने बिजनेस प्रीमाइस के लिए यूज कर लिया, तो पहले IndAS 40 अप्लाई होता था, अब IndAS 16 अप्लाई होगा, तो कहता था क्या ट्रीटमेंट करेंगे बताइए। पहले 15 लाख था, अब वैल्यू 10 लाख हो गया, तो इसकी ट्रीटमेंट पूछ रहा है आपसे, आप सीए हैं तो आप बताइए क्या ट्रीटमेंट करना है। तो at thirty first March two thousand one the given investment property will be transfer from IndAS 40 to IndAS 16, ठीक है।
At पंद्रह lakh which is carrying amount, carrying amount पे ही ट्रांसफ़र कर देना है। इसके लिए कोई जनरल एंट्री पास करे ना, नहीं, कोई जनरल एंट्री पास नहीं करना। पहले भी पंद्रह लाख पे आ रही थी, अब भी जो है वो पंद्रह लाख पे आएगी। आफ्टर सच ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र करने के बाद we should write off five lakh as impairment loss under IndAS 16 cost model. Cost model हम ले रहे हैं IndAS 16 में। मैनेजमेंट एस्टिमेट रिकवरेबल लाइफ है दस लाख रुपए रह गई है, तो पाँच लाख का इम्पेयरमेंट लॉस लगाना है। जो ये जो पाँच लाख का इम्पेयरमेंट लॉस है वो किसकी वजह से है? वो नए वाले इंड एस की वजह से होगी, क्योंकि पहले हम investment property IndAS 40 apply कर रहे थे, अब हम नीचे चेंज हो गया है हमारे प्रॉपर्टी का, अब उस पर पीपी IndAS 16 apply होगा, तो पाँच लाख रुपया का अब हमें IndAS 16 के अकॉर्डिंग इम्पेयरमेंट लॉस बुक करना होगा। ठीक है, कॉस्ट मॉडल के according the revise carrying amount of PPE would be ten lakh and it will be depreciate over remaining useful life. ठीक है, एक बार फिर से डिस्कस कर सकते हैं। पंद्रह लाख की प्रॉपर्टी थी, पंद्रह लाख की प्रॉपर्टी थी, पहले हम बिजनेस यूज के लिए, पहले हम रेंट आउट के लिए यूज कर रहे थे, अब हम बिजनेस यूज करना चाहते हैं। तो अब मैनेजमेंट पूछते हैं तो इसका क्या ट्रीटमेंट होगा, और एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, रिकवरेबल अमाउंट जो है अब इसका दस लाख रुपया रह गया है। तो पंद्रह लाख की प्रॉपर्टी को अब हम क्या करेंगे, पंद्रह लाख पे ही कैरी करेंगे। इस इंड एस की वजह से, इस नो नो पंद्रह लाख की प्रॉपर्टी को पंद्रह लाख पे ही कैरी करेंगे। ठीक है, सबसे पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात कि ऐसे ट्रांसफ़र की वजह से, ऐसे यूज की वजह से कोई जनरल एंट्री करना है, कोई जनरल एंट्री नहीं करना है। इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी कितने पे ट्रांसफ़र होगी, पंद्रह लाख। ठीक है, आफ्टर सच ट्रांसफ़र हमें क्या करना है, पाँच लाख रुपए का इम्पेयरमेंट लॉस करना लगाना है। वो किसके अकॉर्डिंग, नए वाले IndAS के अकॉर्डिंग। नए वाला IndAS कौन सा हो जाएगा, IndAS 16। IndAS 16 क्यों होगा, क्योंकि अब हम बिजनेस यूज कर रहे हैं, क्योंकि नया वाला जो यूज है वो बिजनेस यूज कर रहे हैं, तो IndAS के कौन सा लगाएंगे, IndAS 16। देखो इससे और क्लियर करते हैं। पहले क्या, पहले क्या कर रहे थे, बिजनेस यूज कर रहे थे, नहीं रिवर्स केस है। पहले हम क्या कर रहे थे, पहले हम रेंट के लिए यूज कर रहे थे, अब हमने क्या कर दिया, बिजनेस के लिए यूज कर दिया। तो रेंट के लिए यूज कर रहे थे तो इस पे फोर्टी लग रहा था IndAS, अब इस पे कौन सा IndAS लगेगा, अब इस पे IndAS 16 applicable होगा। तो पहले ये कितने का वैल्यू का था, पंद्रह लाख का था, तो कैरिंग अमाउंट जो होगा वो भी कितना, पंद्रह लाख पे होगा। कोई जनरल एंट्री होगा, कोई जनरल एंट्री नहीं होगा।
At the end of reporting date पंद्रह लाख की वैल्यू को हम आ, में क्या लगाएँगे? इम्पेयरमेंट लॉस लगाएँगे। पंद्रह लाख में पाँच लाख का लॉस लगाएँगे। नया कैरिंग अमाउंट कितना हो गया? New carry new carrying amount दस लाख का रह गया। ये दस लाख किसकी वजह से है? ये वाले न्यू IndAS की वजह से, ये दस लाख न्यू IndAS की वजह से है। ठीक है, तो रिपोर्टिंग डेट पे न्यू IndAS अप्लाई होगा, सिंपल सा इतना कहना है। एक और दूसरा क्वेश्चन लेते हैं जिससे आपको मोर क्लैरिटी आएगी। थोड़ा पानी पी लूं? हाँ सर, पानी पी लो। चलो बेटे, क्वेश्चन में जो फैक्ट दिया है, X limited property A is use as office building of the company, जिसकी कॉस्टिंग थर्टी करोड़ थी, एक्यूमुलेटेड डिप्रिसिएशन ट्वेंटी करोड़, नेट दस करोड़ का था। Company put the property into renovation and intended to lease out under one or more operating lease. ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, समझ ही गए होंगे आप। पहले ऑफिस बिल्डिंग के लिए यूज करते थे, अब हमने लीज आउट कर दिया। ऑफिस बिल्डिंग के लिए यूज करते थे, कौन सा IndAS लग रहा था? कौन सा IndAS लग रहा था बोलिए? IndAS सोलह। अब लीज आउट कर लिए, IndAS कौन सा लगेगा? फोर्टी। कोई जर्नल एंट्री पास करनी है? नहीं सर, जर्नल एंट्री कोई पास करनी है। कैरिंग कैरिंग अमाउंट कितना होगा? कैरिंग अमाउंट कितना होगा? Thirty minus twenty equal to ten crore carrying amount होगा। टेन करोड़ पे ही ये प्रॉपर्टी कैरी हो जाएगी। At the end of reporting date कौन सा IndAS लगेगा? IndAS 40। IndAS 40 क्या कहता है? कॉस्ट मॉडल। फोर्टी रिनोवेट किया अंदर वन और मोर ऑपरेटिंग, तो कॉस्ट मॉडल में क्या कर रहा है? जो कॉस्ट कितनी आ रही है? दस लाख की, तो, तो दस लाख पे ही दस करोड़ पे ही प्रॉपर्टी रिपोर्ट होगी। यही आंसर हो जाएगा इसका। Given office building will be transfer from IndAS सोलह to IndAS forty at ten crore which is carrying amount on such date. ठीक है, कोई अंतर नहीं है इसमें, कोई इम्पेयरमेंट लॉस नहीं है। IndAS 40 में कोई इम्पेयरमेंट लॉस नहीं बुक करना है। ठीक है, दूसरा question, property B use under operating lease fifty crore, put into renovation for sale. ठीक है, property B use under operating lease, accumulated depreciation twenty crore, net कितना था? थर्टी करोड़ का था। Property is put into renovation for sale. पहले लीज के लिए रखे, लीज के लिए देते थे, अब, अब हमें सेल के लिए, सेल के लिए मतलब IndAS to apply ये हो, नहीं नहीं IndAS 2 पुट, ये भी तो हो सकता है कि IndAS one zero five apply हो जाए, ठीक है। Asset held for sale one zero five, ठीक है। तो इस केस में क्या करें, in the given case property B will be transfer from IndAS 40 to IndAS 2 at 30 crore which is carrying amount of such property, ठीक है। जो भी नए वाले IndAS है उसके अकॉर्डिंग ये यूज होगा। Property B use under operating lease, costing 50 crore, net कितना था 30 करोड़। अब इसको है रिनोवेट करा के पुट फॉर सेल, मतलब कि बिजनेस, अब इसमें बिजनेस ही करने लगे, वो एज ए इन्वेंट्री यूज कर लिया, एज ए इन्वेंट्री यूज कर लिया तो IndAS 2 अप्लाई होगा। अगर हेल्ड फॉर सेल कहता, हेल्ड फॉर सेल कहता तो 105 अप्लाई होता। यहाँ पे एज ए इन्वेंट्री यूज कर लिया, रिनोवेशन करके सेल के लिए लगा दिया, तो हम मानेंगे IndAS 2 अप्लाई होगा। तो इस केस में क्या होगा, in the given case property B will be transfer from IndAS 40। Transfer कितने वैल्यू करेंगे, जो पुरानी वैल्यू आ रही थी उसी वैल्यू पे करेंगे। पुरानी वैल्यू कितनी आ रही थी, पचास माइनस बीस थर्टी, थर्टी पे ही ट्रांसफर कर देंगे। आ, कोई जनरल एंट्री होगी, कोई जनरल एंट्री नहीं होगी। In the given case property B will be transfer from IndAS 40 to IndAS 2, या जो भी नया वाला IndAS होगा, अगर वो होता, अगर मान लो 105 होता तो 105 में तो 30 crore which is carrying amount of such property, carrying amount पे ही वो प्रॉपर्टी हो को आ, लाएँगे, ना कि उसमें कोई डेबिट। हाँ, ईयर एंड पे न्यू IndAS के अकॉर्डिंग जो भी नया वाला IndAS होगा उसके अकॉर्डिंग हम उसे रिवैल्यू करेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे डिस्पोजल ऑफ इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी। तब तक के लिए thank you, thanks a lot for listening, have a nice day. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप समय पे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you, thanks a lot for watching my video, have a nice day.